Indian Council Act of 1892। देखिए अब इसके बीच में इस एक्ट को पढ़ने के पहले आपको पता, अगर आपने हिस्ट्री पढ़ रखा है, मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ रखा है, तो आपको पता है कि इसके पहले हमारे यहाँ बहुत ज्यादा जो है आप बोल सकते हैं थोड़ा बहुत लेजिस्लेटिव अवेयरनेस क्रिएट हो गया था, बिकॉज डिफरेंट पार्टीज जो है वो इस डायरेक्शन में काफी काम करी थी। कांग्रेस जो है वो इंडियन नेशनल कांग्रेस जो है वो इससे पहले फॉर्म हो चुका था, तो बहुत सारे डिमांड्स उन्होंने पुट फॉरवर्ड किया जिसको जो है कुछ हद तक Indian Council Act में जगह दी गई। ऑल्दो सारे डिमांड्स नहीं माने गए थे, लेकिन आप देखेंगे कि Indian Council Act में बहुत सारे डिमांड्स को जो है किसी तरह से जो है वो एक्सेप्ट किया गया था। अब हम लोग देखते हैं कैसे। तो सबसे पहले क्या है देखिए, wider representation with official majority. देखिए इससे पहले क्या था, हमने जस्ट थोड़ा आपको पहले जाना पड़ेगा। अगर Indian Council Act of 1861 की बात करें तो यहां पर जो हमने बात किया जो लेजिस्लेटिव काउंसिल थे, तो इसमें ऑफिशियल मेंबर्स होते थे और नॉन ऑफिशियल मेंबर्स होते थे। तो ऑफिशियल नॉन ऑफिशियल का बड़ा आसानी से समझ लेते हैं कि जो ऑलरेडी गवर्नमेंट के एम्प्लॉय थे उनको भी लेजिस्लेटिव काउंसिल का मेंबर बनाया गया था। लेकिन यहां पर क्या किया गया था कि जो इस तरह से इनका नंबर था, असाइन था कि हमेशा ऑफिशियल्स का मेजॉरिटी रहेगा। अब ऑफिशियल के मेजॉरिटी रहने से मतलब क्या हुआ कि जो भी लॉ फ्रेम किया जाएगा उसमें अगर जब तक जो आपके ऑफिशियल्स हैं उनका अगर सहमति नहीं होगा तो वो लॉ कभी भी पास नहीं हो पाएगा। तो एक तरह गवर्नमेंट ने इनडायरेक्ट कंट्रोल मेंटेन करके रखा था। ऑल्दो उन्होंने बोल दिया था कि we are following some kind of democracy, some kind of parliamentary form of government, लेकिन स्टिल वहां पर क्योंकि नॉन ऑफिशियल्स का जो नंबर ज्यादा था तो कभी भी कोई लॉ जो है वो गवर्नमेंट के अगेंस्ट पास नहीं हो सकता था। तो यहां पर आप जो है इसको देखेंगे। अब यही जो हम लोग देखते हैं Indian Council Act of 1892 की बात करें तो यहां पर क्या बोला गया, यहां पर थोड़ा रिप्रेजेंटेशन को वाइडर किया गया विथ ऑफिशियल मेजोरिटी। यहां पर ऑफिशियल जो है, ऑल्दो यहां पर क्या बोल सकते हैं कि ऑल्दो थोड़ा सा इंक्रीज किया गया, लेकिन स्टिल जो है वो ऑफिशियल मेजोरिटी अभी भी मेंटेन किया हुआ था। तो ये ऑफिशियल मेजोरिटी आपको समझ में आया कि क्या मतलब हुआ। बेसिकली जो ऑफिशियल मेंबर्स थे उनका अभी भी नंबर जो है नॉन ऑफिशियल से ज्यादा था। Now it expanded the presence of additional non official members in both the central and the provincial legislature. देखिए इससे पहले क्या था, जो हमने बात किया कि जो नॉन ऑफिशियल मेंबर्स होते थे उनका नंबर जो था that was 6 to 10। Now this was increase to 10 to 16 members. यहां पे 10 टू 16 मेंबर्स जो थे वो आपके नॉन ऑफिशियल मेंबर्स हो सकते थे in legislative councils. Although again हमने बोला कि स्टिल जो ऑफिशियल मेंबर्स थे उनका मेजोरिटी ज्यादा था। चलिए अब हम लोग बात करें, देखिए ब्रॉडेंड लेजिस्लेटिव फंक्शंस। नाउ इसमें क्या हुआ कि लेजिस्लेटिव फंक्शंस को थोड़ा सा इंक्रीज कर दिया गया। The Act extended the role and authority of the legislative councils, granting them power to deliberate on budgets and pose inquiries to the executive. कुछ पावर दिया गया कि बजट्स के कुछ पार्ट्स को जो है आप डिस्कस कर सकते हैं, डेलिबरेट कर सकते हैं और कुछ इंक्वायरीज जो है आप रेज कर सकते हैं, लेकिन यहां पर बजट पे वोट आप नहीं कर सकते थे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है जिसको आप जो है दिमाग में रखिएगा। अब देखिए diverse non official nomination, it allowed for the nomination of non official. हमने देखा जो आपके जो लेजिस्लेटिव काउंसिल थे उसमें ऑफिशियल और नॉन ऑफिशियल मेंबर्स होते थे। अब यहां पर बोला गया कि ये जो it allowed for the nomination of non official members to The Central Legislative Council by the Viceroy based on recommendations from the Provincial Legislative Council. अब देखिए क्या, जो सेंटर में जो लेजिस्लेटिव काउंसिल था उसमें जो, जो लेजिस्लेटिव बॉडी था उसमें जो non-official मेंबर्स थे, इनिशियली जो हमारा Council Act 1861 में था उसको, उसमें जो, जो भी non-official मेंबर्स जो अपॉइंट होते थे वो क्या किए जाते थे, नॉमिनेटेड बाय दी वाइसरॉय। तो एक तरह से आप ये सोच सकते हैं कि ऑफिशियल मेंबर्स तो गवर्नमेंट के एम्प्लॉय हैं ही, और जो non-official मेंबर्स हैं वो भी डायरेक्टली नॉमिनेट होते थे वाइसरॉय के द्वारा। तो मतलब वाइसरॉय जिसको चाहते थे उसको नॉमिनेट करते थे एज non-official मेंबर। तो आप समझ रहे थे कि गवर्नमेंट जो है पूरी तरह से यही कोशिश करेगी कि वैसे ही लोग जो उनके फेवर में बोलते हो उनको जो है non-official मेंबर जैसा अपॉइंट कर दे। लेकिन यहाँ पर क्या हुआ कि कुछ certain form of indirect selection यहाँ पर अलाउ किया गया। मतलब बोला गया कि जो सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल में जो non-official मेंबर्स हैं वो वैसे मेंबर्स होंगे जिनको प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल के लोग जो है वो रिकमेंड करेंगे। और यहाँ पर बंगाल चैम्बर ऑफ कॉमर्स के भी कुछ लोगों को यहाँ पर रिप्रेजेंटेशन देने की बात हुई। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जनरली आप बुक्स में देखेंगे कहीं पर आपको दिया रहेगा कि it's some, somehow introduce some form of indirect election, लेकिन यहाँ पर ये इलेक्शन नहीं है। यहाँ पर क्लियर कट आपको समझना चाहिए कि यहाँ पर अभी तक कोई इलेक्शन इंट्रोड्यूस नहीं हुआ है, यहाँ पर अभी भी नॉमिनेशन की बात चल रही है। लेकिन यहाँ पर रिकमेंडेशंस जो थे वो कहाँ से आने लगे, प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल से और बंगाल चैम्बर ऑफ कॉमर्स से। तो यहाँ पर आपको बहुत क्लियर कट डिफरेंशिएशन पता होना चाहिए। हम लोग देखेंगे इलेक्शन जो था, जो hint of election that started from the, आप बोल सकते हैं Council Act of 1909, जिसको मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स भी हम लोग बोलते हैं, वहाँ से स्टार्ट हुआ था। लेकिन Indian Council Act में कोई भी इलेक्शन इंट्रोड्यूस नहीं हुआ था। चलिए, the act made a limited and indirect provision for the use of election. देखिए यहाँ पर ये, ये लाइन मैं ये क्लियर कट दिया हुआ है, लेकिन इस लाइन को आप ध्यान से पढ़िए, यहाँ पर इलेक्शन का मतलब नहीं है, ये इलेक्शन नहीं है, this is a form of nomination. भले आप जो है कुछ लोगों को रिकमेंड कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर कुछ इलेक्शन का प्रोसेस नहीं हो रहा है। एक्चुअल इलेक्शन जो है that will begin from the, हमने बोला 1909 के आगे। तो यहाँ पर हमने देख लिया कि Indian Council Act of 1892 में क्या-क्या इंपॉर्टेंट पार्ट्स थे from the perspective of polity. तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक थैंक यू।